हेलो स्टूडेंट्स, आज एक सीरियस इशू पे बात करने आया हूँ। देखिए, सबसे पहले स्टूडेंट्स को कह देता हूँ, बच्चों आपको हम स्टार्टिंग से कहते हैं कि फॉर्म की एक डेट होती है, लास्ट डेट का वेट मत करिए, हमेशा टाइम से पहले फॉर्म सबमिट किया करें। ये बात मैं स्टूडेंट्स को कह रहा हूँ क्योंकि स्टूडेंट्स जो हैं वो मेरा परिवार है, मेरी फैमिली है। पहले अपनी फैमिली को समझाया जाए कि आप कहाँ गलत हैं और ये आगे भी आप ध्यान रखें। नेक्स्ट बात मेरी पूरी एनटीए को है। दो तीन दिन से बच्चों के मैसेज आ रहे हैं, कमेंट्स आ रहे हैं, कॉल्स आ रहे हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज आ रहे हैं, यही कह रहे हैं सर हमारा पेमेंट हमारी तरफ से हो गया है लेकिन एनटीए ने उसे अपडेट नहीं किया है और उस वजह से हमारे फॉर्म में अभी भी वापस पेमेंट मांग रहे हैं। हम मेल कर रहे हैं, मेल का रिप्लाई नहीं आ रहा है। यहां आप गलत हैं एनटीए। दो दिन तीन दिन से अगर बच्चे आपको मेल कर रहे हैं तो आपको उनका आंसर तो करना चाहिए कम से कम। यहां बच्चे गलत नहीं है जो तीन दिन पहले से लगे हुए हैं, जिन्होंने फॉर्म पूरा भर दिया, अगर पेमेंट उनकी तरफ से कट गई है और वो आपको मेल कर रहे हैं इसी इशू में कि सर हमारी तरफ से कट गई है, आप क्यों रिसीव नहीं हो, क्या करें आगे हम, केवल रिप्लाई कर दीजिए कि ठीक है आप वापस पे कर दीजिए, हम लौटा देंगे पहला वाला, कुछ तो करिए। कल फाइनली ऐसे सारे बच्चों को हमने शाम में कहा कि ठीक है अब आप वापस पे कर दीजिए, वरना ये हो जाएगा कि आपका फॉर्म ही फिल नहीं हो पाएगा। नीट ज्यादा जरूरी है इस टाइम रादर देन वो सोलह सौ सत्रह सौ रुपए बच्चों ने फिल किया। तीसरा, कल ऐसा बहुत सारे बच्चों के साथ हुआ जब बच्चों ने कहा है कि सर हम फॉर्म फिल कर रहे हैं, वेबसाइट हमारा डॉक्यूमेंट नहीं ले रही है। चौथा पॉइंट, बहुत सारे बच्चे दो दिन से कह रहे हैं सर हमें ओटीपी नहीं रिसीव हो रहा है हमारे फोन पे या फिर ईमेल आईडी वेरिफिकेशन में ओटीपी रिसीव नहीं हो रहा। अब आपने इस साल ईमेल आईडी का वेरिफिकेशन तो करवा दिया, कह दिया, लेकिन आपको यह तो पता होना चाहिए कि अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो कम से कम अपनी वेबसाइट को उतना अपडेट रखिए। आपको खुद को समझना चाहिए, हमें भी पता है इतने लाखों बच्चे बैठते हैं, लास्ट डे हो सकता है बहुत ज्यादा बच्चे आए वेबसाइट पे और वेबसाइट क्रैश हो जाए या हैंग हो, हमें भी पता है, लेकिन आपको इसके लिए पहले से तैयार रहना चाहिए। बच्चे सफर कर रहे हैं, दो दिन से बच्चों ने सेम चीज, सर हम ओटीपी नहीं रिसीव कर पा रहे, इसमें हमारी क्या गलती है, हम फॉर्म फिल कर रहे हैं, हम ओटीपी मांग रहे हैं, हमारे ईमेल आईडी पे ओटीपी रिसीव नहीं हो रहा है। तो इन सब वजह से बच्चे परेशान हुए हैं। मैंने पहले ही सबसे पहला यह कहा है स्टूडेंट्स को कि बच्चों आपकी बहुत बड़ी गलती है कि आपने लास्ट डे तक वेट किया। कभी भी ऐसा नहीं करना है, आगे भी नहीं करना है, चाहे काउंसलिंग हो चाहे कुछ भी हो। आपको स्टार्टिंग में कोशिश कर लीजिए, स्टार्टिंग के अगर ऐसा एक महीना मिलता है, पांच दिन दस दिन देख लीजिए, उसमें समझ में आ जाती है कहां कहां गलतियां हो रही है, कहां दिक्कतें आ रही है, और उसके बाद भर दीजिए फॉर्म। लास्ट डे का वेट क्यों करते हो? तो ये मेरी स्टूडेंट्स को स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन है, डांटा है, मैंने कहा है आपको बच्चों ये चीज गलत है, लेकिन एनटीए आप भी पूरी तरह से सही नहीं है। ऐसी चीजें आपके साथ हमने चार पॉइंट्स आपको बताए जहां आपकी गलती है।
तो मेरी ये हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है आपसे, एनटीए से, कि बच्चे जो सफर कर रहे हैं दो दिन आप उन्हें और दे दीजिए, ये बच्चे अपना फॉर्म फिल कर सकें, ये बच्चे नीट का एग्जाम दे सकें। हम नीट Extend करने को नहीं कह रहे हैं, ना हमने आज तक सपोर्ट किया, खासकर मैंने आज तक सपोर्ट नहीं किया इस बात में कि NEET Extend हो, कैंसिल हो, ऐसा कभी नहीं कहा है। लेकिन ये जो गलतियां हैं इसमें आपकी भी गलती जब सामने आई तो मैं ये मानता हूं कि दो दिन बच्चों को और दे दिए जाएं, जिससे ये मेरी रिक्वेस्ट है। Now NTA जानता है कि जो उन्हें करना है वो वही करेंगे। हम मेल कर रहे हैं लगातार, हमारी टीम कोशिश कर रही है कि अगर वहां कांटेक्ट हो पाए आपके ऑफिस, हम जो कर सकते हैं हम ये कर रहे हैं स्टूडेंट्स के लिए केवल, क्योंकि स्टूडेंट्स जो हैं वो हम पे ट्रस्ट रखते हैं। कल हमने देखा इतने बच्चों के कॉल्स, मैसेजेस हमें आ रहे हैं, जबकि ये एनटीए आपका काम है, उन्हें रिप्लाई करना आपका काम है, लेकिन बच्चों का ट्रस्ट कहीं ना कहीं हमें ये वीडियो बनाने पे मजबूर कर रहा है कि उनके साथ जो इनजस्टिस हुआ है कुछ बच्चों के साथ, वो जस्टिस हो, उन्हें दो दिन एक्स्ट्रा और दे दिए जाए। NEET Extend नहीं करना है, हम केवल फॉर्म के लिए ऐसे बच्चों के लिए दो दिन मांग रहे हैं, जहां पर उनका, आपको भी पता है आपके सर्वर पे है, जब बच्चों के पास ओटीपी नहीं पहुंचा, डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं मांगे गए, नौ बजे उनका फॉर्म रोक दिया गया, कम से कम ऐसे बच्चों को तो आप चांस दीजिए। Thank you.